स्मार्ट गल्स और स्मार्ट बॉइस के लिए कुछ ऐसे स्मार्ट फून्स जो कि आपके आसपास दिखने वाले नॉर्मल स्मार्ट फून से काफी अलग होंगे और इनकी ये खास फीचर्स कई मल्टी टेलेंटेट इंजिनियर्स ने बेहत बारी की से आपके लाइफ को आसान और हाई टेक बनाने के लिप बनाये हैं तो प्लीज रिलाक्स होकर बेटिए, कीप काम यार और वीडियो को लास्ट तक एंजोई कीजी ओके गाईज तो आज की इस वीडियो की शुरुआत करेंगे नमबर पांच की गैजट से जिसका नाम है डूजी तीट त्री नाम से ते ये बिलकुल आपको नहीं लग रहा होगा कि ये कोई स्मार्ट फोन का नाम है क्योंकि इस कमपनी का नाम शायद आपने पहले सुना ही नहीं होगा लेकिन इसका ये फोन है बड़ा शान्दा है इसकी बॉड़ी बिलकुल मैडालिक मैन या एक आइरन मैन की तरह लगती है जो कि तूटे की कैस है मल्टी लाइफस्टाल लगजरी लेदर की जो बनी है जिसकी उपरी हिस्से पर टाइम दिखाने के लिए LED स्क्रीन है जो कि इसको बहुत ही यूनीक बनाता है और ये ब्लैक और प्राउन कलर में मार्केट में अवेलेबल है क्योंकि ये डुवल स्क्रीन मॉडल है तो इसके टच्स्क्रीन के उपर भी स्क्रीन है और साइट बॉडी टाइटेनियम फ्रेम की बनी है इसका फ्रेंट कैमरा 8 मेगा पिक्सल और बैक कैमरा 13 मेगा पिक्सल का है इसके 3GB और 32GB वाले वैरिंट की प्राइस लो अगभग 19,000 रुपीज है ओके नमबर फोन पर आते हैं हमारे रेजर फोन अरे गेम के दिवानों पबजी के दिवानों इस फोन को ले लो यार तो जिन्दगी बन जाएगी जिसमें Qualcomm Snapdragon 845 प्रोसेसर है और 8GB RAM है साथ ये वैपर चेमबर कूलिंग सिस्टम के साथ HD डिस्प्ले भी दिया गया है कैमरा पोट्रेट मोड में है डूवल फेसिंग स्पीकर्स के साथ ये फोन वाटर प्रूफ भी है और तो और Wireless Charging भी रखता है अब कितना लालची बनोगे चलो ठीक है और भी कुछ दूँ अरे यार हमें कितना कुछ चाहिए चलो ले लो इसमें 4000 mh की बैटरी भी है कितना गेम खेलोगे और कितना मोबाल चलाओगे जितना गेम खेलना है खेलो, आराम से खेलो ये गर्ब नहीं होगा और हीटिंग भी नहीं करेगा क्योंकि यह बड़ा कूल है, कैप्टन कूल माही की तरह तो मूवी देखें गेम के लिए कुछ भी करिए यह आपके साथ है इसकी 64 GB वाले वेरेंट की केमर लगब 60,000 रुपए है अरे किसी बॉर्डर पर धमागा नहीं करना यार हम तो स्मार्ट फोन बता रहे हैं जो कि दुनिया का पहला स्मार्ट ड्रोन फोन है यानि हवा में उड़ने वाला फोन अब आप कह सकते हैं उस गाने की तरह हवा विच उड़ता है मेरा फोन सोचा नहीं होगा ना लेकिन 360 डिगरी एंगल पर यह आपकी आईस से कंट्रोल होगा और आपको इसे हैंडलिंग करने की भी जरुरत नहीं यह एरोपलेन की तरह हवा में उड़ता रहेगा और आपकी आँखों से चलता रहेगा यानि कि कितना मज़ा आने वाले है आपको इसे कंट्रोल करने में अपनी पिक्चर लेने के लिए किसी से बोलना नहीं पड़ेगा शादी पार्टी की वीडियो बनाने के लिए भी आप अपनी आँखों से कंट्रोल करके बहुत ही बड़िया वीडियो बना लेंगे तो दोस्तों बनाओ बनाओ बहुत सारे वीडियो बनाओ साथ में तेड़े मेड़े मुग बना कर बहुत सारी सेलफियां भी खीचो लेकिन ने इस नैन मटक के फोन के लिए एक लाइक तो बनता है यार यह नाम सुनकर यह तो नहीं लग रहा कि अब हम कोई राजा महराजाओं की बात करेंगे नहीं नहीं दोस्तो अभी तो स्मार्टफोन की बात चल रही है जिसमें एक बिल्कुल नए फीचर वाला स्मार्टफोन मार्केट में आ गया है जो कि फोल्डेबल है जी हाँ जैसा कि आप लैप्टाप को फोल्ड होकर छोटा कर देते हैं वैसे ही स्मार्टफोन भी मार्केट में आ चुका हैं, जो कि स्मार्टफोन और टैबलेट का कॉम्बिनेशन है, इसक्रिन इस तरह से रोटेट हो जाती है, जैसे कि किसी ने इससे तोड़ मरोड दिया हुआ, इसका फ्रेंट 16 मेगा पिक्सल कैमरे के साथ और बैक 20 मेगा पिक कर सकते हैं, है ना गजब का फोन? लेकिन एक प्रॉब्लम है, इसकी प्राइस का अभी तक कुछ पता नहीं है, तो अगर आप इसकी प्राइस के बाने में कुछ भी जानते हैं, तो प्लीज आज की इस वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं, आज की इस वीडियो में नमबर वन पोजीशन पर बने हुए है जियोफोन 3 दोस्तो जिस फोन का हम सभी को बेसबरी सिंतजारे वह है जियोफोन 3 बट अभी इसकी लाँचिंग डेट और प्राइस फैनल नहीं हो पाई है और मार्केट में इसकी स्पेसिफिकिशन की प्रोडक्शन चल रहे है इसकी अनुसार जियोफोन 3 में आपको 5.5 इंच का डिस्प्ले 16 मेगापिक्सल रियर कैमरा 12 मेगापिक्सल फ्रेंट कैमरा देखने को मिल सकता है लेकिन अब भी यह है कश्म कश्म बंदा हुआ है अब बार है इस वीडियो को लाइक करने की धेर सारा शेयर करने की और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज उस सब्सक्राइब बटन को दवाईए साथ में उसके पास आने वाले नोटिफिक्शन बेल आइकन को भी ताकि अगला वीडियो और अगला स्मार्टफोन आप तक सबसे पहले पहुंच सके तब तक के लिए बाबाई